हिमाचल प्रदेश के उपरी अलाके में शुखरवार को हलकी बर्फबारी हुई जिसे कुछ अलाको में लंबे समय से जारी शुष्क दौर समाप्त हो गया गाटी में गुरुवार राज से नियुन्तम तापमान में बढ़ूतरी दर्श की गई पंजाब के कहिसो, हर्याड़ा उतर प्रदेश के कुछ हिसो, राजसान और उत्राखन के अलग-अलग हिसो में सुभरात के दोरान घने से बहुत घना को राच्वाय रहने की संभावना ह उतरी मदप्रदेश, बिहार, उप हिमालाई, पश्व मंगाल और पुर्वूतर भारत में घना को राच्वाय रहने का अनुमान है पूर्वे उतरप्रदेश के कहिसो, पुष्व में उतरप्रदेश के कुछ हिसो, पंजाब और हर्याडा में ठंडे दिन से लेकर गंभी ठंडे दिन की स्थिती संभाव है शमला से मिले समाचारो के अनुसार हिमाचुल प्रदेश के उपरी इलाकों में शुकरवार को हल्की बर्फबारी होई जिससे कुछ इलाकों में लंबे समय से जारिश शुष्क दोर समाप्त हो गया राजे के उपरी पहाडी उपर 31 जन्वरी तक अलग-अलग इलाकों में बर्फबारी होने के सम्भावणा है वहीं मद्य पहाडी इलाकों में 29 जन्वरी तक मौसम शुष्क रहेगा साने मौसम कारेयाले ने बताया कि 31.01 को मदेपहाड इलाकों में बर्फबारी और अलग-अलग इलाकों में बारश होने के संभावना है जबकि नीचुली पहाडी वह मैदानी इलाकों में 31.0 जनवरी तक मौसम शुष्क बने रहने की उमीद है आज के मौसम के संभावित के दिवधी संभाव है बिहार के कोछे सो और पश्रमी राजसान और पूर्वी राजसान में एक्या दोस्थानों पर ठंडे दिन की सती रहने के उमीद है पश्रमी हिमाले पर हलकी से मध्यम बारिश और बर्फ बारी संभाव है अंडमान और निकोबार दुपसमों में हलकी से मध्यम बा संभाव है